आए राम, वरत्मान में सभी लोग कोविट महामारी से परिसान है और इस महामारी में रोग तो ठीक हो जाता है पर लंग्स पर जो नुक्सान होता है जिस कारण आक्सियन लेबल कम होने लगता है और रोक के दोरान भी ऑक्सिएन लेवल कम होने लगता है और जिसका एक ही इलाजे की पेशेंट को ऑक्सिएन सपोर्ड पर रखें और वही सबसे ज़्यादा पेनिक कंडिशन हो रही है व्यक्ती हर्च किस्ता पतिती के और देख रहा है उसे कही से भी कुछ हेल्प मिल जाए इस दोरान होमियोपेथी बहुत रूक में मदद कर रही है पर होमियोपेथी में एक दवाई है जिसका नाम है कालिकारव के ए ए एलाई सी ए आरडी कालिकारव यह एक हजार पावर दो सो पावर या तीस पावर जिस पावर में भी मिल जाए, उस पावर में इसका प्रियोग किया जा सकता है इसकी दो-दो बून हर आदे घंटे में पेशिंट को जिवान पर देने से आक्सियन लेवल बढ़ता है, लंग्स भी ठीक होते हैं यह लंग्स की दवाई है, यह वाइरल निमोनिया की दवाई है इस दवाई के प्रियोग से धीरे-धीरे करकर लंग्स ठीक हो जाते है इस दवाई को दो तरह से प्रियोग किया जा सकता है हम लिक्विड में बजार से दवाई ले ले और उसको सीधे जिवान पर डाल सकते हैं परंतु होमोपेथिक दवाई में अलकोहल की मातरा 96% होती है जो जिवान पर जलन करती है इसलिए होमोपेथि में एक्वा सालूशन बनाने का विधान है और उसका तरीका भी बहुत सिंपल है कि हम 25-30% होशदी ले बाकी पानी मिलाकर उसको एक्वा सालूशन बना सकते हैं वहाँ भी समान रूप से लाब खारी है और यह होशदी हमने बहुत से रोगयों को दी है पोस्ट कोविड जो होस्पिटल में भरती थे जिनका ऑक्सिजन लेवल नहीं बढ़ पा रहा था उसकारण ही वो होस्पिटल में ऑक्सिएन सपोर्ट पर थे वो दो से तीन दिन में ठीक होकर घर चले गए जो कोरोना से पीडित हैं वह भी यह दवाई लेंगे तो कोरोना तो वाइरल इंफिक्शन है जिसे सरीर स्वयम भी ठीक करता है पर ऑक्सिजन वाली जो समस्या है लंग्स की जो समस्या है वह इस दवाई से ठीक हो जाती है अता आप इसका प्रियोग कर सकते हैं साही राव